हेलो व्यूवर्स कोई बी विशish प्रिपरेशन नहीं लूंगी और जैसे ही ये थोड़ा सा तड़क जाएगा, गरम मसाला थोड़ा सा तड़क जाएगा, मैं उसमें प्याज डल दूगी, प्याज भी मोटी कटी हुई है और इसमें कोई विशेश प्रिक्रेशन नहीं लगते, फूप जल भी ये बन जाता है, मोटी कटी हुई प्याज, कू चिकन लिया हुआ है अब ये कटा मसाला है इसलिए इसकी सभी मसाले काफी खड़े हैं और किसी को मैंने पेस्ट नहीं किया है और एक केजी चिकन के लिए मैंने एक बड़ा प्याज 3 इंच के बराबर अगर और कमसे कम 20 लहसुन की कलीधी है इनको हम थोड़ा सा प्राइ करते चले जाते अब पर फ्राई गोट जाए जाएगा जासे फ्राइग होता चला जारा है ईस उसमें सभी मसाली एक साथ डाल सकते कोई प्रोब्लम नहीं है आप इसमें थोड़ा सा नमक एड़ कर दीजे आपने स्वाज के अनुसार है हमारे यहां जो झूद नमक चलता है उसे स्षाब सकते डाल रहे हैं मिलंचे जैसी नमक हड हो जाता है आप उसमें हल्दी इसके बीतर हम थोड़ा सा और चलाते चले जाएंगे, जिससे ये थोड़ा सा और भुण जाएं, चुकि ये मसाला तोड़ा भुणना जरूरी है, उसके बार जासे ये थोड़ा सा भून जाता है, हम थोड़ा सा इतने जादा मात्रश में Black paper powder डाल देंगे, Black Pepper Powder डालने से बहुत सुंदर तेस्ट आएगा आपको ज्यादा मसाले भी नहीं डालने पड़ेगे और एक बहुतु सुंदर तेस्ट आएगा इसके बाद आप मेचेड़ कर सकते हैं ज сог जैसा आपस्वादें क्षफाद है तुमाटर थोड़ी से गल जाने चाहिए, तुमाटर थोड़ी से गलने के बाद थोड़ा सा और गल जा दे लिए इसको और इसको चलाते चले जाएगे, अब मैं इसमें थोड़ा सा मिर्च आप एड़ कर सकते हैं, मैं इसमें भी मिर्च एड़ नहीं कर रही हूँ, मिर्च आ तो यह यालू, जो कि हम दूसरे आइचक्स में फ्राइ करके डालते हम ने हिचाने हम डालेगस अदालू जाने हम पुछ कटे हुए आडू के डाली हैं , इन आलू को भी हम तोड़ाका इसके साथ, समि-फ्राइ कर लेंगे यह बहुत जल्दी बनने वाला एक चिकन का आईटर्ब है इसको दिले दीले इस चाल सी चलाएंगे और जी पलट, पलट देंगे पलटने से क्या होगा Oito का मसवला जो हो इस पी प्रीक से की उतर आजाएगा इस चलाएगा चलाते हुए आप देख रहे हैं कि यह इसमें कल्र है जो हंदी का तल्र हक वो इसमें आजाएगा और यसको आफ चलाएगे जिटा चलाएगे उतना इसमें सिंखेगा निवदा सा जैसी सिंख जाएगा 2-3 मिन चोडने के बाद हम इसको करश लिड लगादेंगे इसके उपर धक्कन लगा देंगे धक्कन plupart लगाने के साथ ही इसमें से एक वेपर निकलेगा और वो वेपर जैसे इस में काच के ओपर हमको दिखेगा. हम इस में हटाके, कोड़ी मात्र में भरड़ाईगे दाल नहीं, भरड़ी लस्त ली स twee वाथ श्रूशय कोर से जर्वी लाँगे, इस Bak works नोजी जर्फ कराईगे मुझाना आपka, यह पूट स्वादिश्ट बहता हम लिएक और कोई विशेश महनत नहीं रहेगी और आप क्या कर देंगे इस जगी को भी इसमें इसी प्रकार से जाल देंगे और हमने कोई पानी नहीं अट किया है, कोई लेगे कोई पानी कोंगे तो कि भरके वन निखले साथ दी में लेगे it. मैं इस पानी में निखले से तो क्या चरते है, इसको बुटिको कशा ताइट कर sido तो कोई निखले से लगा nut Amen थोड़ी देर बाद मैं आपको बदाते हूं यह कितना सुंदर दिखेगा और खाने में भी अच्छा लगए चिकेन कट कसा मसाला बनाने के लिए मैंने इस लिट को ढग दिया था तीन मिनिट के बाद मैंने लिट को थोड़ा सा खोल कर उसमें एक कप बड़े कप का एक कप पानी डाल दिया था जिससे जो मसाले हैं वो जले ना अब हम इसको सिम में रखे हुए कम से कम 17-18 मिनिट हो चुके हैं अब मैं क्या करूंगी गैस को आफ करूंगी तो कि इसमें जो को भी तेल वगेरा रहता ना उसको अच्छी तरह ऊपर खिलाता है इसमें आप कश्मीरी यादी लाल मिर्च डालते ना तो इसका और अच्छा आएगा जो कि मैंने नहीं डाला है और आप चाहिए तो इसको डाल सकते हैं तो इसका जो कलर है तो बहुत भी खिला हुआ है अ इसका मतलब ऐच्छी तरह घज चुका है अब हम क्या करेंगे सभी पीसरा को इस बॉर में बड़ार करने कि ए आप चावल के साथ या रोटी के साथ आप इसको खा सकते हैं देखिए आप ए इसको बउल पर ठास्वर कर रहे हैं और ये पूरा अच्छी तरह कूल हो चुका ह है आप इसको चाहिए तो चावल के साथ या रोटी के साथ का सकते हैं जैरी आप ऊठेख थाइए नहीं हो एक है तो यह तो यह पूर अच्छी तरह को को चुका है और मैंने इसको बावल त्राइक करके देखिए जल्दवाजी में बनने वाला बहुत अच्छा डिश है झाल झाल